तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से वेलकम है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। पहला, पहले तो आप सभी लोगों को ढेर सारी बधाइयाँ, क्योंकि आपका ये जो परिवार है आज पचास हज़ार लोगों का हो चुका है। यानी पिछले एक साल में हम लोग की जो फैमिली है वो जीरो से पचास हज़ार तक पहुँच चुकी है। और मैं इसके लिए आप सभी से एक चीज़ कहना चाहूँगा, अगर आप चीज़ों को कंटिन्यू करते हैं यानी आप निरंतरता दिखाते हैं तो आपकी चीज़ें धीरे धीरे भले ही आपके पास आती हैं, लेकिन वो ज़रूर आपके पास आएंगी। और यही चीज़ आपकी शिक्षा यानी आपकी पढ़ाई के लिए भी लागू होती है। अगर आप निरंतरता से पढ़ते हैं, भले ही आप स्लो चलो, मैं ये नहीं कहता कि आप बहुत तेज़ पढ़ो, बहुत फास्ट पढ़ो, एक्सीडेंट हो जाएगा तेज पढ़ने में। यानी गाड़ी बहुत तेज लेके जाता है ना जो इंसान, उसकी गाड़ी पे भले ही जल्दी वो पहुंच सकता है, लेकिन एक्सीडेंट होने का उसमें खतरा रहता है। वही पढ़ाई के साथ भी है, बहुत तेज पढ़ोगे, पीछे की चीज़ें भूलते जाओगे तो उससे कोई फायदा नहीं है। स्लो चलो लेकिन सेफली चलो, ताकि हम लोग मंजिल को आसानी से पा सक-, पा सकें। ठीक है, आज हम लोगों का जो वीडियो है ये मैंने सडन प्लान बनाया, आपकी उत्तराखण्ड करंट अफेयर की नेक्स्ट वीडियो होगी। इससे पहले शायद मैंने चार वीडियोस उत्तराखंड की करंट अफेयर की दे चुका हूं, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। जिसने वो वीडियोस नहीं देखी हैं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि उन चार के चार वीडियोस को पार्ट वन टू थ्री फोर जितने भी हैं सारी वीडियोस को कंप्लीट कर लेना। उसके बाद आप आज की वीडियो तो आज ही देखना, लेकिन पुरानी वीडियोस को भी आपने देखना है, क्योंकि वो दो हज़ार बीस और इक्कीस यानी दो हज़ार बीस स्टार्टिंग से दो हज़ार इक्कीस का, क्योंकि यहाँ उत्तराखण्ड करंट अफेयर का कोई भरोसा नहीं रहता कि वो कहाँ से क्वेश्चन पूछ दे। ठीक है, तो मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को बीच-बीच में करंट अफेयर की क्लासेस भी दूंगा। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि पचास हज़ार होने के बाद हम लोग पैटर्न थोड़ा चेंज करेंगे। अब आपके जल्द ही मैं कंप्यूटर और कंप्यूटर के अलावा मतलब तीन चार टॉपिक ऐसे हैं जो थोड़ा डिटेल से पढ़ाने, लाइक उत्तरा हिंदी में अलंकार और हिंदी कंप्यूटिंग दो ही टॉपिक बचे हैं। ठीक है, इकोनॉमी में भुगतान संतुलन के साथ मुद्रा और वित्त दो टॉपिक बचे हैं, ये थोड़ा ढंग से पढ़ेंगे। और पॉलिटी में भी एक या दो टॉपिक बचे हैं, एक मानवाधिकारों की घोषणा और एक संभवतः जो आपका यूएनओ वगैरह ने जो अपना विश्व में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए जो प्रयास वगैरह किए हैं। यानी पाँच या छह क्लासेज आपकी थोड़ा सा ढंग से आएंगी जिसको मैं आपको समझा के पढ़ाऊंगा। बाकी की जो क्लासेज हैं एनसीईआरटी बेस्ड, यानी आपकी जो जियोग्राफी आएगी अब वो तुरंत एनसीईआरटी को कवर करेगी और आपका जो ये करंट अफेयर चल रहा है वो इसी प्रकार से आता रहेगा बीच बीच में। कंप्यूटर की आपकी one day exam based class में जल्द ही शुरू कर दूंगा। उसके बाद आपका बचता है रीजनिंग वगैरह की कुछ टॉपिक, वो भी आपके जल्दी से मैं स्टार्ट कर दूंगा। ठीक है, तो हम लोग आज देखेंगे उत्तराखण्ड करंट अफेयर्स का नेक्स्ट पार्ट। अब आप कहोगे सर आज आप होमवर्क नहीं दे रहे हो। होमवर्क का मतलब आज आपको कंप्लीट उत्तराखंड हिस्ट्री रिवाइज करनी है। कंप्लीट का मतलब कंप्लीट, नो इसमें कोई भी डिस्काउंट नहीं मिलेगा। स्टार्टिंग से अंत तक उसको रिवाइज करो जिसने नोट्स बनाए हैं। बाकी का आपको हिंदी वगैरह के अंदर आप रिविजन शुरू कर दो, जो आपने चैप्टर जो आपने कम पढ़ा है, जो मैंने पढ़ाया है उसको रिवाइज करना आप लोग शुरू कर देना। ठीक है, देखिए उत्तराखण्ड करंट अफेयर्स हम लोग देखेंगे आज, और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि लाइक कमेंट और शेयर कर ही देना। उत्तराखंड के करंट अफेयर के लिए मैं एक ही करंट अफेयर के लिए कहता हूं मैं कि लाइक, कमेंट और शेयर करना ही करना है आप सभी लोगों को। और आप सभी लोग जितने भी देखते हैं मुझे कमेंट करके बताएंगे कि सर हमने आपकी फीस दे दी है शेयर करके, ठीक है, और लाइक, कमेंट और शेयर करके। देखिए पहली चीज हम लोग देखेंगे, अभी अभी दो दिन पूर्व उत्तराखंड पहला राज्य बन चुका है देश का जिसने भूकंप आने से पहले एक चेतावनी देने वाली ऐप को डेवलप किया है। यानी उस चेतावनी वाली ऐप, यानी आपको अलर्ट मिल जाएगा कि भूकंप आने वाला है और उसके बाद आप तुरंत उस इंसान की या उस जगह की जहां भूकंप संबंधी घटना हुई है उसको ट्रेस भी कर सकते हैं। उसके लिए एक आपको एक ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी, उसका नाम मैं बताऊंगा। उस ऐप को डाउनलोड करके अपनी लोकेशन वगैरह जो भी है उसका जो सिस्टम है वो देखना है। तो आपने क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन लिखना है, भूकंप पूर्व चेतावनी ऐप का नाम, यानी उत्तराखंड में भूकंप पूर्व, भूकंप से पूर्व चेतावनी मिल जाएगी आपको, चेतावनी एक ऐप का डेवलपमेंट किया है, एप्लीकेशन है, प्ले स्टोर में मिली, मिलेगी आपको। इसका नाम, ठीक है, इसका नाम क्या है अपने आप में, उत्तराखंड भूकंप अलर्ट, यानी इस ऐप का नाम बनाया गया है उत्तराखंड भूकंप अलर्ट। ये क्वेश्चन आपके आने की संभावना बनेगी, ठीक है, कभी भी कभी भी आ सकता है क्वेश्चन, और उसमें कुछ अलग टाइप के ऑप्शन भी मिलेंगे आपको। इस उत्तराखंड भूकंप अलर्ट को दो या तीन दिन पहले यानी चार अगस्त को क्या किया गया है, लॉन्च किया। चार अगस्त दो हज़ार इक्कीस को इसको क्या किया गया, लॉन्च किया गया। इसको आप लोग ध्यान रखना। अब आपसे हो सकता है कि इस बार क्वेश्चन पूछ दे उत्तराखंड भूकंप अलर्ट को बनाने में किस किस ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, तो आप लोग देखना इसमें किस किस ने भूमिका निभाई, ठीक है, इसको बनाने में। एक तो आपकी आईआईटी रुड़की, आईआईटी रुड़की के माध्यम से ये, ठीक है, इसमें इसका रोल है। दूसरा एक आपका डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए यानी आपदा के प्रबंधन के लिए Uttarakhand state disasterment disaster management authority है, यानी Uttarakhand state disaster management authority, DMA लिख दिया मैंने, ठीक है, यानी उत्तराखंड राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण, इसको हिंदी में लिख लेना उत्तराखंड राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण, इसके द्वारा यानी Uttarakhand state disaster management authority. और तीसरा जो है आपदा प्रबंधन विभाग यानी डिजास्टर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट, इन तीनों की सहायता से ये ऐप बनी है। इसमें लोकेशन को भी ट्रेस किया जा सकता है, तो ये क्वेश्चन आने की संभावना है कि इसका नाम क्या है और इसको कब लॉन्च किया गया था, इसको आप लोगों ने ध्यान रखना है, ठीक है, लोगों की लोकेशन वगैरह को भी ट्रेस करेगा। दूसरा क्वेश्चन आपने इसमें लिखना है मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना, इसको भी आप लोग इंपॉर्टेंट करेंगे, इसको आप लोग जल्दी नोट कीजिए, मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना लिखना आप लोग, ठीक है, मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना ये भी हाल फिलहाल में लॉन्च की गई है, इसको भी आप लोगों ने ध्यान रखना है। अब इससे क्वेश्चन देखो क्या क्या पूछ सकता है, ठीक है। मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना को शुरू करने वाला जो राज्य है उसका नाम क्या है? उत्तराखंड। मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? कोविड काल में जिन बच्चों के माता-पिता एक्सपायर हो गए थे किसी वजह से, कोविड की वजह से जो बेसहारा हो गए हैं, उन बच्चों को सहारे के लिए, यानी कोविड काल में, यानी कोविड के दौरान, कोविड काल में बेसहारा बच्चों के सहारा हेतु, बेसहारा बच्चों को सहारा मिलेगा इससे, ठीक है, हेल्प मिलेगी। इसके लिए मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना का शुभारंभ किया गया। अब आप कहोगे सर इसमें क्या शुभारंभ हो रहा है, इसमें ऐसा तो हमें कुछ नहीं दिख रहा है। इसको एक चीज ध्यान देना, ये जो अभी शुभारंभ हुआ 2 अगस्त 2021 से इसका क्या हुआ है, शुभारंभ हुआ है, यानी इसको स्टार्ट किया गया है। हालांकि इसका जो अनाउंसमेंट हुआ था, जो पहले घोषणा की गई थी वो 22 मई 2021 को की गई थी। इसके ब्रैकेट में लिख लो आप लोग, 22 मई 2021 को इसकी पहले घोषणा की गई थी। उसके बाद बेसिकली इसका शुभारंभ अभी अभी दो तीन चार एक दिन पहले हुआ है मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना का, ठीक है। 2 अगस्त 2021 को इसका क्या किया गया, शुभारंभ किया गया। अब देखना है इसमें क्या करना है। इसमें होगा जो बच्चे बेसहारा हो गए हैं उनको 21 वर्ष तक, यानी कितने, जब वो 21 साल के हो जाएंगे तब तक 3000, यानी थ्री के लिख दिया मैंने, थ्री करोड़ मत कर देना, 3000 प्रति माह की क्या मिलेगी उनको, सहायता मिलेगी, यानी 3000 रुपया प्रति माह सहायता मिलेगी। दूसरा निःशुल्क राशन मिलेगा, निःशुल्क राशन ये दिया जाएगा, प्लस निःशुल्क शिक्षा, यानी निःशुल्क राशन प्लस इनको शिक्षा दी जाएगी, और इसी मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना के तहत, ठीक है। इसमें जो अभी पहला इसका जो चरण था उसमें लगभग एक हजार बासठ बच्चों को इसकी सहायता दी गई, यानी पहला जो इसका चरण था फर्स्ट स्टेप अलग अलग राज्यों में क्या दिया गया इसमें एक हजार बासठ, यानी टेन इतने बच्चों को इसमें इसको शामिल किया गया, ठीक है, इतने इसमें बच्चे आए। और साथ ही साथ इसमें क्या किया गया है, जिलों में जिलाधिकारियों को यानी डीएम को सह अभिभावक बनाया गया है, सह अभिभावक यानी उसके पेरेंट्स कौन होगा, डीएम होगा, उसकी निगरानी में ये चीजें चलेंगी, इसको ध्यान रखना। अब आप कहोगे सर इतना तो आपने बता दिया, इससे क्वेश्चन क्या पूछेगा। पहला क्वेश्चन, उनके मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना किस राज्य ने शुरू किया, उत्तराखंड, बेहोश मत होके आना। दूसरा क्वेश्चन, मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना का मुख्य लक्ष्य क्या है, बेसहारा बच्चों को सहारा। कौन से बेसहारा, कोविड काल में जो बेसहारा। मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना के तहत कितने वर्ष तक का टारगेट रखा गया बच्चों के, 21 वर्ष तक। मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना के तहत प्रति माह कितना रुपया दिया जाएगा, 3000 रुपया। मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना का जो प्रैक्टिकली जो शुभारंभ किया गया था 2 अगस्त 2021 को इसका शुभारंभ किया गया था, ये आप लोग नोट कीजिए, ठीक है। इसके बाद आपका आता है मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना। वात्सल्य की जगह क्या लिखूंगा, अब इसको जल्दी से नोट कर लीजिए, महालक्ष्मी योजना।
महालक्ष्मी योजना यानी मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना, इसको जल्दी से नोट कर लीजिए, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। ये देखिए मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना क्या है, ये क्या है, एक प्रकार से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का ही एक रूप है उत्तराखंड राज्य में। यानी महालक्ष्मी योजना किस राज्य ने शुरू की, पहला क्वेश्चन उत्तराखंड में, ठीक है। मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना की शुरुआत कब से हुई, अभी अभी 17 जुलाई 2021 से, लास्ट मंथ 17 जुलाई 2021 से इसकी क्या हुई थी, शुरुआत हुई थी, इसको ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन पूछेगा मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है, तो लिखोगे बालिका महिला, गर्भवती महिला, गर्भवती महिला प्लस बालिका जो छोटी बच्ची होगी, ठीक है, नवजात शिशु, यानी नवजात शिशु लिख दो, प्लस नवजात शिशु हेतु क्या मिलेगा, इसमें एक किट दी जाएगी, हेतु एक क्या लिखोगे, किट प्रदान। अब आप कहोगे सर ये किट क्या होगी, इसमें क्या होगा, और इसमें ध्यान रखना दो बच्चियों तक होगा, ठीक है, दो बालिकाओं तक होगा, इसको याद रखना। पर पहली दो बालिकाओं को मिलेगा या जो जुड़वा बालिकाएं होंगी, तो इसमें याद रखना पहली दो बालिका, पता लगा किट के चक्कर में दस बार बच्चे हो गए, ठीक है, पहली दो बालिका, पहली दो बालिकाओं हेतु, काऊं ऑब्लिक जुड़वा बहनों हेतु, जो भी है, ठीक है, इसमें जो भी। अब आप देखना जो किट मिलेगी इसमें दो किट मिलेगी, एक तो किसको मिलेगी जो प्रेग्नेंट लेडी है गर्भवती, एक किसको मिलेगी जो शिशु। जो प्रेग्नेंट लेडी होगी, अब इसमें क्या होगा, इनको आहार, पौष्टिक आहार वगैरह, एक तो ड्राई फ्रूट होंगे, इसमें क्या क्या होगा, ड्राई फ्रूट यानी जैसे सूखे मेवे दिए जाएंगे, इसको सूखे मेवे बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, ड्राई फ्रूट्स जो होते हैं। इसके अलावा इसमें क्या क्या होगा ध्यान रखना, गर्म कपड़े, साबुन, तेल, सैनिटरी सैनिटरी नैपकिन वगैरह, इसमें सब चीज़ होता है, ठीक है, यानी सूखे मेवे। दूसरा क्या क्या लिखोगे इसमें, साबुन, तेल, गर्म कपड़े, ठीक है, ये सब मिलेगा। और सैनिटरी नैपकिन भी आप लोग इसमें लिख लोगे, ठीक है, एक सैनिटरी नैपकिन लिख लो, ये मिलेगा गर्भवती महिलाओं को। जबकि शिशु के लिए क्या मिलेंगे, शिशु कन्या के लिए गर्भ कपड़े, टीकाकरण कार्ड, पौष्टिक आहार कार्ड, साबुन, तेल, ये सब मिलेंगे, ठीक है। तो इसमें भी क्या क्या मिलेगा, नवजात बच्चे का जो साबुन होता है, ठीक है, बच्चों का साबुन, साबुन, तेल, टीकाकरण कार्ड, टीकाकरण कार्ड, पौष्टिक आहार कार्ड, पोषण कार्ड लिख लो इसको, पोषण कार्ड, इसके अलावा कपड़े, गर्म कपड़े लिख लो इसको, ठीक है, आदि कर दो। इस टाइप की चीजें जो बच्चों की जरूरत होती है। तो मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना कहाँ शुरू हुई, उत्तराखंड में कब इसका शुभारंभ हुआ है, क्या इसका लक्ष्य है, ये आप लोगों को हमेशा याद रखना होगा, ठीक है, इतना हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को लिखना है, हाल फिलहाल में कुछ समय पहले, अब देखो वो तो अध्यादेश जारी किया गया था, अब नया सेशन जो आएगा उसमें पास होता है नहीं होता है, लेकिन फिर भी अगर कभी आपसे पूछता है कि अध्यादेश लाने का किसने प्रयास किया गया था, किसमें, महिलाओं को संपत्ति का अधिकार देने वाला पहला राज्य बन गया था उत्तराखंड। उसका अध्यादेश ऑर्डिनेंस आना था, यानी महिलाओं को पति की पैतृक संपत्ति, यानी किसी का जो हस्बैंड है, उसके माता पिता जो है, उनकी जो संपत्ति है उसमें उस महिला को भी हक होगा जो उस लड़के की वाइफ है। इसका अधिकार देने वाला पहला राज्य बन गया था कौन? उत्तराखंड। इसके लिए अध्यादेश लाया गया था। तो महिलाओं को संपत्ति का अधिकार देने वाला उत्तराखंड पहला राज्य लिखो, महिलाओं को संपत्ति का अधिकार, ठीक है, संपत्ति का अधिकार पैतृक संपत्ति में लिखो, महिलाओं को, चलो ऐसे संपत्ति का अधिकार देने वाला पहला, देने वाला पहला राज्य यानी प्रथम कौन था? यूके था। अब कौन सी संपत्ति है ये देखना, पति की पैतृक संपत्ति में, यानी उसका जो हस्बैंड होगा, पति की पैतृक संपत्ति, किसी कारण से साथ नहीं रह रहे हैं, विवाह टूट गया है, कोई भी प्रोसेस हुई तो उसके लिए था। इवन अध्यादेश लाने का इसमें प्रयास किया गया था। अब ये लागू होता है नहीं होता है, कितना सफल रहता है, ये हम लोग देखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन लिखोगे आप, आपने एक चीज याद सुना होगा, पीएम आवास योजना, पीएम आवास योजना ये नहीं पढ़ा रहा हूं, ठीक है। तो इसमें एक घोषणा हुई है पीएम आवास योजना के तहत, के तहत मकान में जो सामान रखते हैं, सामान रखने हेतु, रखने हेतु उत्तराखंड राज्य कितनी राशि देगा? लिखो आप लोग पूरी लिखना, उत्तराखंड राज्य कितनी राशि देगा? पांच हजार रुपये। यानी अब आप कहोगे सर इससे क्या होगा, बहुत होता है। जब जिस बेचारे का आवास ही प्रधानमंत्री आवास योजना से बन रहा है, वो मदद से बन रहा है, तो उसके लिए पांच हजार में कुछ भी सामान आए, बर्तन ही क्यों ना आया जाए उस घर के लिए, तो बहुत होता है, ठीक है। तो प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत मकान में सामान रखने हेतु उत्तराखंड राज्य कितनी राशि देगा? पांच हजार। ये अभी घोषणा हुई है, अब ये लागू नहीं हुआ है, ठीक है। अभी दो चार दिन पांच दिन पहले इसकी घोषणा की गई है, क्या पता आपका क्वेश्चन बाद में जब ये लागू हो जाए तब वहां पर ये पूछ सकता है, ठीक है। अब देखो नए सीएम बने धामी सर, तो वो कौन से नंबर के सीएम थे आप सभी जानते हैं, ग्यारहवें नंबर के जो मतलब हमारे पुष्कर सिंह धामी सर हैं वो कौन से सीएम थे? ग्यारहवें नंबर के, ठीक है, इलेवेंथ सीएम पीएस धामी। अब बीच में एक लड़का मुझसे मैसेज करके क्वेश्चन पूछा था, सर ये उत्तराखंड के जो सीएम बने इनका क्रम क्या रखा है, मतलब जैसे हरीश रावत जी दो बार बने और ये हुआ, उसके बाद वो किसी जो बाल सीएम बनी कुछ टाइम पहले आपने सुना होगा सृष्टि गोस्वामी वगैरह कुछ टाइप का नाम था, क्या उसको भी काउंट करेंगे? ऐसे काउंट नहीं करते हैं, ठीक है। मैं मुझे एक दिन का अगर सीएम घोषित कर दिया जाए वो फिर उसके बाद मुझे सीएम की लिस्ट में, ऐसा नहीं, वो जनप्रतिनिधि होते हैं प्रॉपर। बाल सीएम अलग चीज़ है, आप प्रॉपर जनप्रतिनिधि को गिनोगे जिसको प्रॉपर तरीके से सीएम का चार्ज मिला है, ठीक है, वो उसको गिना जाता है। तो ग्यारहवें नंबर के सीएम थे, आप लोगों को ये ध्यान रखना हो, ठीक है। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मुझे व्यक्तिगत तौर पर लग रहा है, भारत का पहला वन हीलिंग सेंटर खोला गया अल्मोड़ा जिले के रानीखेत में, तो इस क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट कर देना। तो भारत का पहला, भारत का पहला वन हीलिंग सेंटर। इसको मैं बताता हूं अभी क्या होता है। कई लोग मानसिक तनाव से ग्रस्त रहते हैं, उन लोगों को प्रकृति के साथ वहां पर बिठा के योग ध्यान करना, उस चीज के लिए, उस तनाव से दूर रहने के लिए भारत का पहला वन हीलिंग सेंटर खोला गया है रानीखेत में। यानी रानीखेत कहाँ पड़ता है? अल्मोड़ा में। रानीखेत कहाँ पड़ेगा? अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। इसको आप लोग ध्यान रखना। और वन हीलिंग जो सेंटर है ये जापान के प्रोजेक्ट पे आधारित है, जापान की सहायता से, क्योंकि इसको ये बताया गया है कि जापान में बहुत ज़्यादा सफल हुआ था इस टाइप की चीज़, क्योंकि वहाँ पर जापान में क्या है ना, जापान इतना डेवलप्ड कंट्री है, इतना विकसित राष्ट्र है, उसके पास विकास करने के लिए कुछ है ही नहीं है। वो क्या करेगा बताओ? लोग वहां पर, मतलब लोगों के बच्चे भी अब देखो इतने, एक तो वृद्ध जनसंख्या ज्यादा हो गई है, डेवलपिंग का जो इतना ज्यादा डेवलप्ड हो चुका है कि पीक पे पहुंच चुका है, अब कुछ है ही नहीं उसके पास करने के लिए। तो वहां इवन लगा लो रोबोट को डेवलप किया गया है घर में सेवा वेवा करने के लिए, घर के बर्तन मांजने के लिए, घर की देख रेख करने के लिए रोबोट का डेवलपमेंट हुआ है। तो वहां पर लोग तनाव में आएंगे ही आएंगे, क्योंकि इंसान को मशीन बना दिया गया, इंसान टोटली मशीन मान के चले उन राष्ट्रों में। तो उसी के तहत वहां पर जो लोगों को तनाव वगैरह हो रहा था, वहां पे एक हीलिंग सेंटर की स्थापना की जाती थी। वनों पे जाके आप थोड़ा सा यान ध्यान योग करोगे, वहां रिलैक्स फील करोगे, उस प्रकृति सौंदर्य के बीच आप रहोगे। उसी के तहत उत्तराखंड में भी क्या खोला गया, वन हीलिंग सेंटर रानीखेत में खोला गया, यानी तनाव की मुक्ति हेतु। तो ध्यान रखना इसका मतलब क्या होता है, तनाव मुक्ति हेतु, लिख लो इसको ब्रैकेट में। अब जो है यहाँ पर अधिकांश जो पेड़ होंगे चीड़ वगैरह के हैं, ठीक है, चीड़ का पेड़ है यहाँ पे, क्योंकि रानीखेत वगैरह में आप देखोगे चीड़ वगैरह की ज़्यादा पेड़ मिलते हैं वहाँ पे। अब एक क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ, उसको मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना। उत्तराखंड सतत विकास लक्ष्य लिखना है आपको हेडिंग, उत्तराखंड सतत विकास लक्ष्य, इसको हेडिंग डालना आप, ठीक है। Uttarakhand sustainable development target, Uttarakhand सतत को बोलते हैं सस्टेनेबल, ठीक है, विकास लक्ष्य की रैंकिंग जो जारी हुई है, दो रैंकिंग 2020 की, 2020 की जो रैंकिंग हुई है 2021 में आई ना, इसको आप लोगों को थोड़ा सा इंपॉर्टेंट करना है। अब इसको ध्यान रखना, इसको जारी कौन करता है, सबसे पहली बात नीति आयोग। अब आप ये मत कहना सर ये नीति आयोग क्या है, सब पढ़ा चुका हूं, ठीक है। इसको जारी करने वाली जो संस्था है वो कौन है, नीति आयोग। इसमें जो है प्रथम जो राज्य निकला उसको बोलते हैं केरला। केरला ने इसमें प्रथम स्थान पाया है, आपको ध्यान रखना है। जबकि आपका उत्तराखंड है वो थर्ड पोजीशन पे है, थर्ड, पहले कहाँ था, नाइन्थ पोजीशन है, नाइन्थ था पुराने में, अभी थर्ड पोजीशन पे आया। तो क्वेश्चन क्या पूछेगा, हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लक्ष्य रैंकिंग 2020 में उत्तराखंड को कौन से स्थान पर रखा गया, थर्ड पे। बेहोश मत होके आना, वहां आत्मा परमात्मा के पास नहीं पहुंचनी चाहिए। और प्रथम जो है केरला, प्रथम क्या है, प्रथम लिख दिया मैंने केरल, ठीक है, प्रथम केरल था। और नीति आयोग इसको क्या करता है, जारी करता है। अब इसके अंदर अलग अलग पॉइंट है, जैसे जलवायु परिवर्तन है, आर्थिक विकास है, स्वच्छ जल व स्वच्छता व मतलब पेयजल, शुद्ध जल या इसके अलावा गुणवत्तापूर्ण शिक्षा या कानून व्यवस्था, उन सब की अलग अलग रैंकिंग होती है, उसमें कुछ महत्वपूर्ण है, उसको आप लोग नोट कीजिए। देखिए देखना जो सतत विकास लक्ष्य है, अब ये होते क्या हैं, एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट का टारगेट रखा जाता है कि हमारा हर क्षेत्र अलग अलग सेक्टर जो हो उसको डेवलप किया जाए, चाहे जलवायु है, गरीबी के मामले में है, एजुकेशन है, या फिर अपने आप में पेयजल, स्वच्छता, सब चीज़ों का मिला के एक समग्र रैंकिंग बनाते हैं कि किस स्टेट ने क्या परफॉर्मेंस की, उसी के अकॉर्डिंग ये है, ठीक है। अब हम देखेंगे दो तीन चीज़ों की बता देता हूँ आप। सबसे महत्वपूर्ण कानून व्यवस्था में आपने सुना होगा, हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लक्ष्य के कानून व्यवस्था में पहला राज्य कौन था? उत्तराखंड। आपने कुछ टाइम पहले न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा। तो अलग अलग चीज़ों की रैंकिंग देख रहा हूं मैं, लिख रहा हूं, ठीक है। कानून व्यवस्था में नंबर वन रहा था उत्तराखंड। कानून में कौन सा है, ये सब उत्तराखंड का पढ़ लें हम, ठीक है। कानून में नंबर वन रहा था। इसके अलावा जो कुपोषण मुक्त और स्वच्छता के मामले थे, यानी मतलब उत्तराखंड को कुपोषण मुक्त करना है और स्वच्छता बनाए रखनी है, उसमें नंबर आठ में है कुपोषण मुक्त प्लस स्वच्छता और एक आर्थिक विकास भी लिख लो। ये तीनों चीजों में कुपोषण मुक्त, स्वच्छता और आर्थिक विकास में एट्थ रैंक में आया था। आर्थिक विकास ये किस पे आया था? एट्थ रैंक में आया था, ये ध्यान रखना है, ठीक है। अब ये तो हम पूरा देखेंगे देखेंगे कि ये मतलब किस प्रकार से है। ओवरऑल रैंकिंग जब सबको कैलकुलेट किया गया उसमें पूरे सभी राज्यों में थर्ड पोजीशन पे उत्तराखंड था। इसके अलावा एक जलवायु परिवर्तन लिख लो, एक वन एवं पर्यावरण लिख लो। जलवायु परिवर्तन पे नाइन्थ पोजीशन पे रहा, जलवायु परिवर्तन यानी क्लाइमेट चेंज, ठीक है, इस पे किस पे रहा? नाइन्थ पोजीशन पे रहा। एक लिख लीजिए आप वन एवं पर्यावरण जिसपे थर्टीन पे रहा था, वन एवं पर्यावरण इस पे किस पे रहा? थर्टीन पे। अब शिक्षा को आप स्किप नहीं कर सकते हो, यानी आपकी जो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा है या अपने आप में लैंगिक समानता है, उन दोनों को लिख लो। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा में फोर्थ पोजीशन पे रहा, क्वालिटी एजुकेशन, ठीक है, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा इस पे किस पे रहा? फोर्थ पोजीशन पे रहा। और लैंगिक समानता, जेंडर जो इक्वालिटी है, उस पे रहा थर्टींथ पोजीशन पे। इतना काफ़ी है, बाकी बहुत सी चीज़ें हैं ऐसे तो क्या क्या पढ़ते रहोगे। ऊर्जा के सेक्टर में है, यानी वहनी जो ऊर्जा है, यानी जो आ, मतलब अफोर्डेबल है, उस पर वन पोजीशन पे रही थी। इसके अलावा कई चीज़ें हैं, उतना नहीं देखना है। स्वच्छ जल एवं स्वच्छता है ग्यारह पे है, वो अलग है। ये स्वास्थ्य करना है, इसको स्वच्छता की जगह स्वास्थ्य करना, कुपोषण मुक्त है, ये स्वास्थ्य करना है, ये स्वच्छता नहीं है, ये गलत हो जाता नहीं तो आपका स्वास्थ्य करना है इसको, ठीक है, इसको स्वास्थ्य करना। जबकि स्वच्छता यानी जल एवं स्वच्छता लिखो, जल प्लस स्वच्छता, ये है इलेवेंथ पोजीशन पे, ठीक है। ये आपने देखना, इतना काफी है आपके लिए। अब देखिए तीन चार लोगों के नाम लिखूंगा मैं जो थोड़ा सा हाईलाइट रहे थे कुछ समय पहले। एक तो आपने देखा होगा अभी अभी इंग्लैंड में एक क्रिकेट सीरीज हुई थी भारतीय महिला टीम की, उसमें उत्तराखंड की एक स्नेहा राणा ने प्रतिभाग किया था और वो पहली खिलाड़ी बनी थी जिसमें उसने चार विकेट और 80 प्लस रन बनाए थे, यानी एक हाफ सेंचुरी प्लस फोर विकेट उनने लिए थे। तो हो सकता है कि उसका ध्यान गया हो और वो ये पूछ दे स्नेहा राणा का संबंध किस खेल से है। दूसरा, अभी अभी सीएम साहब ने एक मनीष कसनियाल पिथौरागढ़ जिले के हैं पर्वतारोही, उनको भी सम्मानित किया और वो एवरेस्ट की फतह करके आए थे, उनका नाम भी आपको याद रखना कि वो किस चीज से संबंधित है। तो सेकंड लिखोगे आप मनीष कसनियाल, ठीक है। और इनमें सबसे महत्वपूर्ण और सबसे इंपोर्टेंट वंदना कटारिया, इनको तो मेरा भी सलाम है, ठीक है, वंदना कटारिया। इन्होंने ओलंपिक प्रतिस्पर्धा में भाग लिया, इनका संबंध है हॉकी से। अभी ये टोक्यो ओलंपिक जो हो रहे हैं 2020 वाले, उस पे इन्होंने भाग लिया है, हॉकी में से इनका संबंध है। और ये इसलिए जानी गई कि इन्होंने तीन गोल यानी हैट्रिक कर रखी इन्होंने वहां पर हॉकी में, ठीक है, हैट्रिक ये इंपॉर्टेंट है, इनका संबंध पूछेगा वंदना कटारिया का। इनने बहुत अच्छा वहां प्रदर्शन किया और पूरे उत्तराखंड राज्य के लिए वो गर्व के पल थे, ठीक है। वंदना कटारिया का संबंध ध्यान रखना हॉकी से है, इन्होंने हैट्रिक की थी और ये हरिद्वार जिले से संबंधित है। किस जिले से है? हरिद्वार। अभी अभी आपने आज आज के अखबार में पढ़ना है, आजकल के अखबार में 25 लाख रुपए उत्तराखंड सरकार इनको क्या देगी, एक प्रकार का पुरस्कृत करेगी, 25 लाख रुपए उनको इनाम मिलेगा, ठीक है। हरिद्वार से है, इनको ध्यान रखना। दूसरा, मनीष कसनियाल जी जो हैं वो पिथौरागढ़ से हैं, पिथौरागढ़ जिले से हैं और इनका जो संबंध है वो किससे है? पर्वतारोहण, पर्वतारोहण से इनका क्या है, संबंध है। स्नेहा राणा जो है दून की है, देहरादून में इनका घर है और बेसिकली ये क्या खेलती हैं, क्रिकेट, यानी ये क्रिकेट से इनका क्या है, संबंध है, तो इसको ध्यान रखना। और ये पहली खिलाड़ी बन गई जिन्होंने अपने डेब्यू मैच में नहीं पर्दापण पदार्पण किया। जब इन्होंने डेब्यू मैच खेला, पहला मैच खेला, उसमें four wicket plus half century, half century इन्होंने लिए थे, ठीक है। अभी याद ध्यान रखना स्नेहा राणा का संबंध किससे है, क्रिकेट से। और एक जो बहुत बड़े साहित्यकार थे उनका निधन हुआ है हाल में कुछ समय पहले, उनका नाम था शिवराज सिंह रावत, जो कि साहित्यकार थे। यानी इसमें इसमें लिखना आप थे, ठीक है, शिवराज सिंह का संबंध लिख लो, यानी पूरा लिखना है आपको, शिवराज सिंह रावत का संबंध था, लिख लो शिवराज सिंह रावत, ये थे साहित्यकार, और बेसिकली कहां से थे, चमोली से, ये भी आपको क्या करना है, ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए कुछ क्वेश्चन आपको बताता हूं। दो मिशन लिखने हैं आपने, एक लिख लीजिए मिशन हौसला, मिशन हौसला, दूसरा लिख लीजिए मिशन मर्यादा, मिशन मर्यादा, ठीक है। ये मैं आपको ज्यादा नहीं बताऊंगा, आप ऐसे लिख लेना अपनी कॉपी में रफली, आप समझ जाना। ये चलाए किसने है, यूके पुलिस द्वारा, उत्तराखंड पुलिस के द्वारा ये चलाए गए। और ये क्या है, देखिए मिशन हौसला जो है अपने आप में वो क्या है, जो कोविड के दौरान सहायता पहुंचा रही थी उत्तराखंड पुलिस, किसी को ऑक्सीजन वगैरह सप्लाई, दवाइयों की सप्लाई, इस चीज़ के लिए जो कर रही थी वो मिशन हौसला उसको नाम दिया गया। तो आप इसके नीचे लिखना कोविड के दौरान लोगों की सहायता, क्योंकि उत्तराखंड पुलिस क्या है। मिशन मर्यादा क्या है, जो हमारे धार्मिक स्थल हैं, चाहे आप हरिद्वार है, गंगोत्री, यमुनोत्री, जो भी हमारा उत्तराखंड में धार्मिक स्थल है, वहां पर जो बदतमीजी करेगा, यानी जो गलत काम करेगा, कोई वाइन पी रहा है, कोई सिगरेट पी रहा है, कोई वहां पर, अ, मतलब अपने आप में क्या कर रहा है, माहौल खराब कर रहा है, उनको क्या करती है पुलिस, सजा देती है। तो उसके लिए मिशन मर्यादा यहाँ पे शुरू किया गया उत्तराखंड पुलिस के द्वारा। दोनों आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए एक क्वेश्चन और इंपोर्टेंट मैं आपको बताता हूं। उत्तराखंड में एक म्यूजियम खुला है लोक देवताओं का, यानी उत्तराखंड का पहला लोक देवता म्यूजियम सल्ट के, अल्मोड़ा के सल्ट में खुला है। तो इसको लिखो, उत्तराखंड का पहला, उत्तराखंड का पहला लोक देवता म्यूजियम, लोक देवता म्यूजियम कहाँ खुला है, सल्ट में। सल्ट में मनीला मंदिर है एक, वहां, ठीक है, अल्मोड़ा, सल्ट अल्मोड़ा में क्या खुला है, उत्तराखंड का पहला लोक देवता म्यूजियम मनीला मंदिर में, इसको आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। दूसरा एक चमोली त्रासदी की घटना कब हुई थी, याद होगा आपको, ऋषिगंगा में बाढ़ आ गई थी ग्लेशियर टूटने से, तो लिख लो चमोली त्रासदी, चमोली। अब ये चमोली त्रासदी ये वाली है जो रिसेंट वाली, यानी चमोली जल प्रलय कह लो आप इसको, चमोली जल प्रलय कहां पे हुआ था ये, जोशीमठ में तपोवन, कहां हुआ था, जोशीमठ के पास, जोशीमठ तपोवन, तपोवन में, ठीक है। ये घटना थी 7 फरवरी 2021 की, इसको भी आप लोग ध्यान रखना। और इसमें क्या हुआ था, एक ग्ले-, ग्लेशियर के टूटने से ऋषिगंगा नदी अपने उफान पे आ गई थी, जिससे वहां पर ऋषि गंगा पावर प्रोजेक्ट भी क्या हो गया था, खत्म हो गया था ना, उसको मतलब बर्बाद हो गया था। उसके अंदर जितने लोग थे, बहुत से लोग इसमें सौ, डेढ़ सौ, दो, ढाई सौ लोग मारे गए थे। साथ ही साथ उसके थोड़ा आगे एनटीपीसी का पावर प्रोजेक्ट था, वो भी क्या हुआ था, क्षतिग्रस्त हुआ था। ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला जो आपको याद रखना है, उत्तराखंड के अभी चीफ जस्टिस कौन है, तो लिखो उत्तराखंड मुख्य न्यायाधीश, उत्तराखंड चीफ जस्टिस कहाँ के, हाई कोर्ट के, यानी उत्तराखंड के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश राघवेंद्र सिंह चौहान। इसको अपडेट आपको करते रहना होगा जब जब चेंज होंगे। राघवेंद्र संभवतः जनवरी से अभी यही है, ठीक है। राघवेंद्र सिंह चौहान अभी क्या है यहाँ के मतलब चीफ जस्टिस ऑफ उत्तराखंड, इसको आप लोग ध्यान रखना। और ये जनवरी से है और जब भी चेंज होगा आप लोग याद रखोगे। नेक्स्ट, भारत का पहला क्रिप्टोजेनिक गार्डन कहाँ खोला गया है? क्रिप्टोजेनिक मतलब कम टेम्परेचर, जैसे जैसे आप लोगों ने क्रिप्टोजेनिक का मतलब होता है, जैसे एक आपने इंजन का नाम भी सुना होगा, क्रिप्टो इंजन वगैरह कुछ होते हैं, बहुत कम तापमान में यानी टेम्परेचर, मिनिमम टेम्परेचर भी चीजें पल जाती हैं, तो क्रिप्टोजेनिक बोलते हैं। तो लिखो उत्तराखंड का पहला क्रिप्टोजेनिक, उत्तराखंड का पहला, और इसको अगर क्रिप्टोजेनिक को हिंदी में नहीं आएगा पेपर में तो इंग्लिश में देख लेना है, ठीक है। क्रिप्टोजेनिक लिखो, क्रिप्टोजेनिक पार्क कहाँ खोला गया है? दून में, चकराता के पास, ठीक है, देहरादून। नौटियाल जी ने इसको, अनूप नौटियाल जी आप लोग जानते हैं, उन्होंने इसका उद्घाटन किया था। क्रिप्टोजेनिक पार्क कहाँ खोला गया? देहरादून में, चकराता देववन के पास, ठीक है। और एक दो या तीन दिन पहले अखबार में आया था, वो भी आपने पढ़ा होगा, उत्तराखंड का पहला आर्कटिक संरक्षण केंद्र। आर्किड, आर्किड एक प्रकार का फूल होता है, ठीक है। तो लिखो यूके का पहला आर्किड एक प्रकार की फूल की प्रजाति है। उत्तराखंड का पहला आर्किड संरक्षण केंद्र, आर्किड संरक्षण केंद्र कहां पर है? गोपेश्वर चमोली, गोपेश्वर चमोली में इसको क्या किया गया, उद्घाटन किया गया। ये भी आप लोगों ने देखा होगा, तीन चार दिन पहले ही अखबार में आया था। लास्ट के दो क्वेश्चन, एक कला पार्क खुलने वाला है, वो अभी उस पर काम चल रहा है। कला पार्क ये कहाँ खुलेगा? हरिद्वार में, अभी खुला नहीं है, ठीक है, कुछ टाइम बाद दिखेगा आपको। कला पार्क कहाँ खुलेगा? हरिद्वार में। ये एक आप लोग ध्यान रखना इसको कि हरिद्वार में खुलेगा। और उत्तराखंड जलवायु बजट का प्रावधान करने वाला देश का पहला राज्य बना था। उत्तराखंड जलवायु बजट, जलवायु बजट का प्रावधान अभी कितना आगे कर पाते हैं नहीं कर पाते हैं, ये देखने वाली बात है, ठीक है। घोषणा तो की थी, तो देश का प्रथम राज्य था ये, देश का प्रथम राज्य। एक दो, एक दो व्यक्तियों के नाम लिख रहा हूं। एक हाल ही में आपने सुना होगा, पिथौरागढ़ जिला, उनका बेसिक उनका जन्म हुआ था, वो जस्टिस भी रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में, उनका नाम है क्या? प्रफुल्ल चंद्र। इनको क्या बनाया गया था कुछ टाइम पहले? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का कार्यकारिणी अध्यक्ष बनाया गया था। एक इनका नाम लिख लेना आप, प्रफुल्ल चंद्र पंत, कुछ समय पहले, अब नहीं है, ठीक है। ये किसमें है? नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के कार्यकारिणी अध्यक्ष बनाए गए थे, लिखना कार्यकारी यानी जो टेम्पररी होते हैं, ठीक है, अध्यक्ष बनाए गए थे। ये उत्तराखंड मूल के थे, मतलब इसलिए मैं बता रहा हूं, अब नहीं है कार्यकारी अध्यक्ष, आप खाली वहां पे मेंबर होंगे। प्रफुल्ल चंद्र पंत पिथौरागढ़ बेसिकली इनका था। और इतना आपका जो है ये आज का जो है करंट अफेयर है, ठीक है, इसको पिथौरागढ़ कर दो। ये थे, अभी तो कहीं और हैं। इतना आपका क्या था आज नेक्स्ट करंट अफेयर की वीडियो थी। उम्मीद करता हूं कुछ नए फैक्ट आपने सीखे होंगे और इसी प्रकार से बीच-बीच में आपको उत्तराखण्ड करंट अफेयर की वीडियोस मिलती रहेंगी, ठीक है। इसको रिवाइज कीजिए, अधिकतम लोगों तक शेयर कीजिए। Thank you.